प्रत्येक परमात्माना चरीत्र जीवन नी अंदर एक वक्षत माच वाचु वंदित तुम्हा रोज वाचोच बोलोच चव्वी संफी जिनवर कहाए वोलन तुमें दिया कहा है कमी रात को नींद वुढों जाए तो क्या करने का जल्दी मताये रवा दिवितस नवकर ने-इसी-दो-न मोबाइल उपर हाद जाए चेक कर लो कोई ओनलाइन है किसका वाटसेप आया है और कुछ नहीं तो हमारे बच्चों के पास अभी अच्छी गेम आ गई है पप जी हमारे साथ विहार में चलते हैं दो पाजी देखो खड़े हैं बाद इनको पाजी कहते हैं और आपके बच्चे जो खेलते उसको क्या कहते हैं पप जी का मतलब क्या है यास देखो यह भी पाता है कितना डैप्ट में उसका अभ्यास है कौन से स्टैंडर में पढ़ता है भया फोर्थ में नहीं फोर्थ में पूरा सिले बस आता है थर्ड में कितने परसेंटेज आये थे वो पप जी को पूछो प्लेयर अन्नोन बैटल ग्राउंड इडविंज पप जी शुरू सुरू में हम लोग जब तुम्हारे बच्चे खेलते थे मोबाइल के अंदर तो हम उनको टोकते थे दो साल पहले में जब जाइन नगर में था तो किसी ने बताया कि अभी चलता है पोकी मॉल गो वो बोलते थे जाइन नगर में ज़्यादा पोकी मॉल है इसलिए आँ यहाँ पर ज्यादा आते हैं अब वो छुड़ा है तो पता चला कि अब ब्लू बेल आ चुका है वहां से छुड़ाया तो पपजी आ गया है अब पपजी से छुड़ा होंगे तो कोई नया आप जी आने ही वाला है रात को नीन उड़ जाए सास्त्रकार कहता है कि 24 भगवान की तिर्थंकरो की कथा याद करनी चाहिए पढ़िनी चाहिए है आपके घर के अंबर 24 तिर्थंकरो की क हमारे बच्चे को गुजराती नहीं आता है हिंदी नहीं आता है इंग्लीश में है 24 तिर्थंकरो की कथा तिन पार्ट में इंग्लीश के अंदर आज भी मिलती है अब मैंने जैसे बताया तो मेरे पास आएंगे मारा से आप मंगवा दो ना जो भी पैसे लगेंगे वो हम द और जमाना पूरा होम डिलीर का चल रहा है दूद वारा दूद दे जाता है सब्जी वाला सब्जी दे जाता है चापा वाला न्यूस्पेपर दे जाता है और अभी अभी तो आहा हा जो माटो स्वीगी धारी गण फूड़ पंडा ओला और उबेर की उबेर इट न उबर इट इसको पता है तुम मंगवाता रहता है प्रेन में से नीचे उत्रो प्रेन में से नीचे उत्रो ओला और खड़ी है हम देलिवी कई चलना नहीं है कई बाटिया पकानी नहीं है सब कभी-कभी डर लगता है अभी अभी अमने सुना है कि एमेजॉन की कंपनी ने एलेग्जा नाम का एक डिवाइस बनाया है और एलेक्जा का मतलब ये है आपको सुबह पोने चार बज़े उठना है न तो ढोली को बोल देना तुम मत बजाना एलेक्जा मुठे उठा देगा आपको कुछ नहीं करने का दिमाग चलाने का ही नहीं दिमाग को पूरे मोबाइल के अंदर सेव कर दो और आने बाले दिनों में मुझे लगता है कि हॉस्पिटलों के अंदर फिजिकली जितने डिसीज होंगे उससे कई गुने ज्यादा डिसीज मेंटली होगे शरीर के हर रोगों की दवाईया सोच चुके है अब आज के साइंटीज जो सोध रहे है वो मेंटली डिसीज और सबसे दुख की बात यह है पहले डिसीज ही पगड़ा नहीं जाता है क्या हुआ है तिन साल के बच्चे को पूछो कि आज पूजा करना जाना है आज मुझे मूड नहीं है वारे तू कहां से बोलने लगा मूड नहीं है तिन साल के बच्चे को मूड आउट होता है मूड आफ हो जाता है पता कैसे चला हमारे से कुछ नहीं करना है तो बोल देने का आज झाल झाल